हेलो गाइस वेलकम तो संपेपर एकादमी फो सिबिल सर्विसेश अजी आमी 4 जन्वरी उन्तु अनलाइसिस दा हिंटु न्यूस्पेपर एटु अपना लो करा गट लो है इसु आई होप अपना लोके आगार खीनी आमार साइसे आरो जीकिनी आमार क्वेरी आसे आपना लोक संपेपर एकादमी फो सिबिल सर्विसेश सो एता दुख जना गटना हंगोटीटा होई से 103 किल्डिन ट्विन ब्लास एट मेमोरियल इवेंट इन इडान सो इडानोट ए गटनातु होई से GS2 बा GS3 अंडरोट कभार होगो बोम रिप ठोए क्राउद इन कामान कमेमोराटिं स्लेइन जेनेरल क्वाशिम सलेमानी अन्डा एनिवर्सेरी अविस्किलिंग सो एन्नेकवाटा ओकेजना जीखिनी लुख खमाबेटा होई से टार टाते ब्लास केटा होई से ट्विन ब्लास चुँ सो ए विखेखके एटु उपरोट जोडी सब जुआ जा एटि तिहले आम जी हेतु इरान नाम तो मेंशन आसे छो इंडिया अरु इरानों रिलेशन अरुपरोट अलपमान सब लागीवा अरु ए जुन्तु घतना ताते 211 वेर अलशो इन्जियोट अरु एतु सब अपनी दा ब्लास विच सेट तेलिविजिन कॉल ए टेरोरिजिम टेरोरिस एटेक केम विच एन टैंशन रानिंग हाई इन वेस्ट असिया ए देय आफ्टर हमास मेंबर हमास हमास नमबर तू सलेह अल अरुडी एन एरान एली वास कील इन ड्रोन अटेक अने बेरुट सब्राब विच लेबानीस ओफिचिल ब्लेम ब्लेम अन इस्राइल सो लेबानीस इसराइल अल ब्लेम कोड़ी सिल अल ब्लास तुक नियर सहेब अल-जमान मस्क्यू इन कर्नान शुलेमनीस सौडर्न होमताउं वेर इस बारीड एस अपोर्टर्स गेडर्ड तू मार्क अनिवर्शिय ओफिट इस किलिं इस डोन श्राइब श्राइब अटसाइब ब्लेम इसलों ने के बढ़ी मनें श किलिंवर्ट और इस अपुल्टर्श गेंपरी टीज़िद अगें निए विलिड़ों श्राइब इस अट प्रिच बालस आपड़ी इस बिर्च्शब अच्वीर सा श्राइं ने अलगें अनिडिकर श्राइब अनिवर्टरु इन के ओंधिन र 1950 ते अन्युकर मज़न दिप्लोमाटिक लिंग स्ताबिश्वेशिले तो था भी तो अमारे जुन्टु दिप्लोमाटिक लिंग देटु अपसें दाउनर मज़ने असिल कियो असिल सायल मामी In 1953, Iran was ruled under Sir Mohamed Reza Pahlavi. During March of the Cold War period, the relation between India and Iran suffered, due to different political interests, primarily due to non-aligned tactics of India towards US, which enjoyed close time with Iran, Iran और close time with Iran. Also, India was leaning more towards USSR, specially after the conclusion of Treaty of Peace and Friendship in 1971. So, तार पिस्वते अलाप, there was a contention, but difference between India and Iran. After that, time to time, improve करा चतनो करा होई सिले. After Cold War, relations have been improving, Iran and India closely cooperated in supporting Northern Alliance in Afghanistan against Taliban in 1990s. Okay, Iran emerged as India's most viable transit option for trade with Central Asia and Russia. India and Russia and Iran signed an agreement in 2000 for sending Indian cargo to Russia via Iran through a north-south corridor. In 2006, India voted against Iran over its clandestine nuclear program at International Atomic Energy Agency. Due to US pressure, India slashed oil imports by 40% and backed off from pipeline project bringing gas via Pakistan. So, इना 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 अलाइन नाचा करा चातनो और चतनो होई सिले. due to Iran's nuclear policy okay after that की हो प्राइम मिनिस्टर मोडिस हिस्टरिक विजिक टु इरान इन 2016 लेट टु एन्हेंस फोकास्ट ओन इंग्रेजिंग कनेक्टिविटी ट्रेड इन्वेस्में एनर्जी पर्टनर्सिप चो एके ता के ट्रत मोडिसी विजिटोर पिसा जठास्टो स्ट्रेंगें और इंडिया आफ्गानिस्ट्सान इन इंडै आर्यदे ट्रिट्रेड an प्यान टारुपोर्ट भाहरा जिखनी असे तेने बढ़ान। सो अरिया आप कोपरेशन हो जरी रुतामां सा एकनोमिक खेत्टर भा एनर्जी सेक्टर विल्यो कोपरे प्यान टारु इन इमपर्ट विल्यों अविल्यों फार्टलण एकनोमिक तेनछ फिल्यों झासं प्यां कोपरेशन गोंहर विल्यों कोपरेशन जरी कोताम। तेने के ता प्रोपोस्थ इरान ओमान इंदिया अंदर सी ग्यास पाइपलाइन केन हेल्प इंदिया मुफ तो अर्च क्लीन अनर्जी इंदिया इरान जॉइंट कमिशन मीटिंग होई रेगुलार बालीटेल टॉक्स होई तो अमार एता डिप्लोमेटिक रेलेशन हो कारने गुर्ट पूर्ना कोथा तेने थोरने जॉइंट बिजनेस कांचिला मेंटिंग होई रेगुलार्ली कोई ठाटे नेक्स्ट तोजी आमी साबले जाओं कुल्च्र एंड एडुकेशन अफ्तर एंडेशन हो काट्र एंडीज नेक्स्टर हो मूए तो नेक्सट पूर्णाशन होस्तर एंडीज थोर एंडिए उस्टेशन होई एक अचल्चाल एक्सीनेशन प्लास तूरीजिम प्रोस्पेक्टर पिनोपराव इडान आभू इंडियार रिलेस्टन तो इंपोर्टेंट एराउंड 40,000 इरान्यांस एब्री यार इंडिया विजित कोरे पर विडियास परपास ठीक असे नेक्स्ट आही गोल इनफरस्ट्रक्ट्र प्रोजेक्ट एतु बहुत इंपोरेंट था, असलताय चिनेक्टिविटा केक्टोट सवावर पूर्ट इस नोटोट प्रियु नोट प्रोप बट अमार जुट चाइनर हाऊंटर बने न फ्रमडश और डोर्केस्टेक्स लाइक्साय जाम काउंटर उब में तEMA करें मेतल हींगें जो आपाउते नोर्संट जों दिना पेनफे तक फ्रेर이지 खेंश हो मुश्यपई कर मैस् गुंदिंतन भीर्वीन। यह लोग खोड़ा खीपलाई, यह केता प्रोजेक्ट लुआ गोई से, साहबर पूर्ट इंटरनेशनल नौर्ट शौर्ट ट्रांसपूर्ट कुरिदोर, यह लिए पर डिटेल अमी पुरहिं, जिया तो अमी नुस्पेपर अनलाईसिस कुरिया सु, इंटील पुरह इंटरनौनर जाब। से स्रिफियु उल्सक्तों में स incarceration guarantees in Parasian Gulf in Iran. न देर हैं में पिन्टी ए यह लोग्ता आंक कारा मी नेंट, विए एलाव इंटिया तो बेपस्किस्टन तॉ थाइंटान सथ्रांसफूर्द गूट्स थाफग्डनिस्थन शो अफगानिस्तन ओर ट्रो इपला है डायरेक्ट एनका कोली पलाए इंडिया ले आहिवा परिवा बाइपसिंग पाकिस्तन, ओके या तया अपनावं के सभा पाड़े एकारो एकारो लो रिका कोरे रिकारों दोड़ेंसाएकी. इृटोयू ज़ा नियूदेग्यू रडीचिन आप्रिश कोस्ति दीघे, तरहोंगे डेना के धोजेप्सुमन क्लमे प्राभ चरिश, इ débैक hosted one I estan, byる क만ने कर्cion처ं 파ोन एंपकेृर, ओ्याचरि लिए, पहरोंगे काई तरहा देना कर दौक्टीरा। Okay, Turkmenistan, etc. Turkmenistan and other Central Asian partners. So, these are very important connectivity project. ठीक हसाँ, next. International North-South Corridor 2 को थाखवा परे, A SIP, A Rail and Road Route for Moving Flags between India, Russia, Iran and Europe and Central Asia. A corridor 2 एखवा टु एखवाँ हरे. It aims to provide the shortest multi-model transportation route linking the Indian Ocean and Persian Gulf तुन तु रेडर ने मार्क कोड़ासे एटु एनेस्टीसी राउट रो इरान अजर्वाजन एन रासिया ठीक आछे और स्टेंडर्ड राउट तु केने के होए आम एने के कॉरिकुला है जागो लागे तु कर दिखा चे नेक्स्ता मैं आठिकल लाज जाऊं एस पर द नियूस दा Employs Providence Fund Organization on Witness Day extended the time for employees to upload and submit the joint options for employees for claiming higher pension with their wage detail online till मार्स 31 जिखी नी employee को लोग ख्लेम है higher pension regarding their wages details एतो तिल मेए 31 ओले के extend कोड़ा होई से time to, एतो सब्टा employees providen fund on wedges day extended the time for employees to upload and submit the joint options of employees for claiming higher pensions with their wage details. So higher pension along with their wage detail to submit kara कारणने टाइम टो एक्सेंड कोड़ा हुई से 31st में लेके ठीक असे इस इस फिफ्ट एक्सेंशन फोर प्रोसेस विच वास इनिशियेटेद तु इंप्लीमें दा सुप्रीम कोड भर्डिक्ट ना मेंटर देलिवर्ड और नॉवेंबर प्थाजन टुटी टू यार GS2 रा अमियता काथा जनिवल लगे एतू ओक इपफोर काथा मियल उप्साइलां एपफोर इस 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 पीजिए बाइन एक्ट अट पर्लिम एंडिया टो प्रोवाइट दावकास वोकिंट इंडिया चेम इंट इंट आ फोर्स भाइम्में प्रोवियमें प्रोवि एडिया, okay? So next, I mean, के तमान सां मेजर स्कीम है, E.P.F.O. के तमान, E.P.F.O. Schem 1952, सार फिचर है, एडिया से, ऐकुमलेशन प्रस अपन रतार्रेमें देट, पर्चिल विड्रोल अलाओ पर एडुकेशन, मेरेश, इल्नेस, जान वास चॉंस्टॉक्शन, Housing Scheme of E.P.F.O. Members to achieve Prime Minister's Vision for Housing for All by 2022, एडिया स्कीम है, 1995, E.P.S. तर फिचर के निहोल, monthly benefit for supernation benefit, disability survivor, widow, or children, कारने, minimum pension for disabledment or past service benefit to participant of R.S.W.E.F.O. family pension scheme, 1971, एडिया स्कीम है, 1976, the benefit provided in case of the death of an employee who was a member of the scheme at the time of death, around benefit amount 20 times of the wage, maximum benefit कि बाना पो 6,00, so these are the major schemes, 1, 2, and 3, you can note it down. Next, Amisam, Venkata Lakshmi gets Nitra Kalanidhi Award, so basically GS-100 आहे, एडिया स्वाब परे, he will receive Nitra Kalanidhi Award, वसंतलक्समी, वसंतलक्समी, नरासिम्हा चारी, so he got the Nitra Kalanidhi Award, या जनिवालोगा पठा है एडिया, वसंतलक्समी, वसंतलक्समी, नरासिम्हा चारी, वसंतलक्समी, classical dancer and choreographer, he was classical dancer and choreographer, there is not choreographer, या जिकासा, accepting the award, he describes it as a significant moment of her life, it is not Vassanthalakshmi, वसंतलक्समी, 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 जी एस्ट्री अंडरो एंटो कोटा होल की कोई से 50% of cybercrime planes originate in china pockets of Cambodia and Myanmar तो यह किता है pockets of Cambodia Myanmar आदो चाइना ते 50% of cybercrime originate around 50% of cybercrime complaints received on a national cybercrime helpline every day have their origin in China and pockets of Cambodia, Myanmar, Cambodia and Myanmar अधिनी उल्लेक कोड़िसे सो इभिला को रुपड़ोट स्टेप लुआ आसे awareness campaign टू होई आसे सो वाटर्डा स्टेप्स देट तु बी टेकेन बाई गवर्मेंन इन डिस रिगार्ड एट रुपड आपना लुके अलभबान सायूल अभाभाल के रुपीस वान वान टू सेवन कोड़ आसे ब्लॉक्ट जेखीनी अपना लुकर फ्रोडुलेंट ट्रांजेक्शन अरो कोड़ोट कोई से इमान केनी टोका ब्लॉक कोरी लिया होई से आरो केकी नहीं होम आटे उल्यक कोरबार्वाटा कोठा है सेले G20 website saw 16 lakh cyber attacks per minute per minute 16 lakh cyber attacks वहिसेले G20 website during G20 summit in 2023 the official website of conference saw 16 lakh cyber attacks per minute CEO of Indian Cybercrime Prevention Center टेखेते ए कोठाखी नी उल्यक कोड़िसे सो अमी केटमान things to note सायलो So, cybercrime अने किवा, any offences committed against individuals, groups or individuals to harm the reputation or cause physical, mental, pro-machro-electroning means can be defined as cybercrime. By IT Act of 2000, किस्मान चाटगोरी इसे, cybercrime or types D इसे, identity theft, counter, cyberterrorism, cyberbullying, hacking, defamation, state secrets, freedom of speech, harassment and stalking. These are categorized under types of cybercrime. So, R.E.P., कि इन्ड़ए इसे, Digital India Act 2023, एकोन जस्चानशचराइगए इसे, aims to replace the Information Technology Act 2000 and provides a comprehensive framework for regulating digital facets in India, which has become very important for data security and privacy. This act will be implemented along with the Digital Personal Data Protection Bill 2022, which was proposed in November 2022 and will deal with data privacy rights. samewide. निक्स साथिघ। कम च्स्टेस्очкаरAbana Supreme Court अकोिसे च्स्टेस्क्रिम बाइब्राइशन सेधे प्रिम कर इस मेच है Supreme Court Supreme Court canopy they said Cast waste discrimination of prisoners Segregation of manual work among them According to the caste hierarchy and treatment of inmates from the The notified Tribes as habitual offenders Within the Four Walls of the Prisons across the India Walls across the India वासे a very important issue that needs to be address. So very important to अधा, जरे अमार जिखिनी कास्स दिस्क्रीमीनेशन होई थाके, जो नमार हमा जटे नहां विलिगेंदा बार, मने बित्रोर्त प्रीजन्र बित्रोर्त जाते इइस्क्रीमीनेशन कि अगवाई नासा है। इसक्रीमीने इसक्रीमीनेशन कि अगर आज क किस वान सेफ़कार्ट हासे एको ठाकी निया में जानी बोलागे Equality before laws इतु 14 आर्टिकल अस्ताब्लिस कोई से Progression of Discrimination Article 15 Under Equal Opportunity Article 16 Abolition of Untouchability Article 17 Promotion of educational and socio-economic interests Under Article 46 All these are important and these are सेफ़कार्ट्स अगेंस Discrimination in India अर्वेटा कफा मान कोई बोलागे सीधुल कास्त अपलों पोटेक्शन हो कारणव साथे इन केटावान सेक्षन हासे जिएकोले पोलिटी भालके पोई से ते उनके लिंक करवा पारी हो Article 335 provides that The claims of members of सीधुल कास्त and सीधुल ट्राइब shall be taken into consideration Consistently with the maintenance of efficiency of administration in making of appointments to service and post in connection with the affairs of union or of a state to under Article 335 तैने के Reservation in legislature Legislature reservation अ कथा कुआ होई से Article 330 और 332 अ कथा कुआ होई से Respectively provide for reservation of seats in favor of SCs and STs in the house of people and in the legislative assembly in the state तैने के local Buddhists अ कथा तो reservation अ कथा कुआ होई से under part 9 relating to the panchayat and part 9 ne relating to the municipality reservation for SCs and STs in local Buddhists has been advised and provided So these are the safeguards and provisions So फेट सावो अ कथा अ कर अ कर दोपेटा अ का। आपेटा अ कर आपेटा का आपेटाटा आपेटा अ कर आपेटा आपेटाटा से अ कर आपेटा आपेटा से From the Moon to Europe six space missions to be excited for 2024 NASA's Viper rover is expected to begin its search for water near Moon's South Pole राप्मिशन, लुनर टेल भया प्लेजर विल अलसो मेप दो कि राथ प्लेट के इस बाचिन प्लेजर को शॉटन लांग भव लीको साना तो यूरूपा क्लिपर की हुई अपनलु के अटिकल तो भलके साव नासा ओी लांस यूरूपा क्लिपर, which will explore one of the Jupiter's largest moons, Europa. Europa is slightly smaller than Earth's moon with a surface made of ice. So, Europa Clipper is related to the exploration to the Europa, which is Jupiter's largest moons. So, number one point to be noted. Okay. Next, With Europa Clipper, scientists want to investigate whether Europa's ocean could be suitable habitat for extraterrestrial life. So, this is the aim. Okay. The Artemis program named after Apollo's twin sister in Greek mythology is NASA's plan to go back to the moon. It will send humans to the moon for the first time in 1972, including the first woman and first person of color. Artemis also includes plan for longer term sustained presence in space that will prepare NASA for eventually sending people even further. So, this is all about sending people along with all the necessary equipments to the moon. Think a share. So, next, Viper to hunt water on the moon. Viper, which stands for Volatiles Investigating Polar Exploration Rover. NASA will use to explore moon's south pole in late 2024. This robotic mission is designed to search volatiles. Volatiles, which are molecules that easily vaporize like water and carbon dioxide at lunar temperature. These materials could be provide resources for further human exploration on the moon. So, what is volatiles? These are molecules that can easily vaporize like water and carbon dioxide at lunar temperature. It will be important. Next, Lunar Trailvisor N' Prime 1. So, NASA has recently invested in a class of small low-cost planetary missions called SimpleX, which stands for Small Innovative Missions for Planetary Exploration. These missions have caused by targeting along with other launches as which it is called as what is called Right Share or Secondary Payload. So, one example is the Lunar Trailblazer like Viper. Lunar Trailblazer will look for water on the moon. So, Lunar Trailblazer. It will be unusual. Next, it will be unusual. JAXAS Maritime Moon Exploration. The JAXAS MMX Mission Concept to Study. Photos and Demos Mars Moons. Okay. It will be important. It will be unusual. Number 5. Number 6. Next, it is a mission by the European Space Agency to return to the Demos Demo Force Asteroid System that NASA's DART Mission visited in 2022. A short-term mission from the moon to the universe. Six space missions to be excited for 2024. We will hope that all the missions will be getting successful in 2024. Tenneke Kothakwag, which is a SpaceX Falcon 9 to launch India's SpaceX Falcon 9 to launch India's G-SAT-20 satellite to spread broadband coverage. So, New Space India Limited by NSIL, the commercial arm of India's G-SAT-20 will launch G-SAT-20. G-SAT-20 is a high-throught carbon satellites, which will be fully owned, operated and funded by NSIL. So, ER, we know that Falcon 9 is a reusable two-stage rocket. This is a two-stage rocket. And, ER, we know that SpaceX is a private company owned and founded by Elon Musk. The company provides space transport service to government and private companies and develops rockets and spacecraft. G-SAT-20 is a geostationary satellite series of geosynchronous satellites, which is a system developed by ISRO with an objective to make India self-reliant in broadcasting services. And, we know that G-SAT-20 can enable telecom providers to offer very high-speed internet services, which is about 4700 kg. G-2, ISRO's most powerful rocket LMB treat ke beshi hoi. He to karane ki kore se India, help log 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 ha hoi se. For its heavier satellites, weighing more than 4000 kg, India had been depending on European launch provider, Arian Space. So, Arian Space ki hoi? World's war leading satellite launch company hoi. And, 4000 kg it ke beshi he to karane falcon 9 rocket he to G-SAT-20 launch kore go. So, Falcon 9 is a reusable rocket, it can carry double death weight over 8300 kg to GTO. It has 285 flights to different location in space. The Indian satellites flight on Falcon 9 has been facilitated by New Space India Limited, NSIL, the commercial arm of ISRO, that entered into a launch agreement with SpaceX last year. Okay? So, hekini clear hoi, apna loo kore. Next, sami hai hai kore se. 55% of patients given antibiotics only as preventive measures. So, prevention hoi karane hai, 55% patients of antibiotics diha kore se. Nob for cure, purpose hoi, ee to ee taak kwa tha kudhi se. Ease prevention better than cure. NCDC ae taa survey kore si le, takki kore se 55% illisible patients were given antibiotics for disease prevention. Okay? With 37.3% receiving antibiotics for preventing surgical site infections. So, ee article that ahi se, over half of the almost 10,000 patients surveyed recently were given antibiotics to prevent infection. Rather than to treat it, amid growing concerns about rise resistance to the antibiotics, shows ee health ministry survey. Okay? Are we major threat to ki hai? The World Health Organization hai koi se. The World Health Organization has identified antimicrobial resistance, AMR, as one of the top threats to the public health. It is a natural phenomena as bacteria evolve, making drugs used to treat infection less effective. Okay? So, ami NCDC ka tha ala ap zhani bolahi bo. The National Cooperative Development Cooperation, which was established by an Act of Parliament in 1963 as a statutory cooperation. Nodal Minister ki hai hai ar Ministry of Cooperation. Function, basically as a planning, promoting and financing programs for production, processing, marketing, storage, export and import of agriculture produce, foodstuffs, certain and are notified communities such as fertilizers, insecticides, agriculture machinery, lags of kerosene oil, etc. Okay? Aru ki hai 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 hai? Supply of consumer goods, collection, processing, marketing, storage and export of minor forest produce, trooperatives, visite income genetic stream activities such as poultry dairy fishery ka tha hai hendlo, etc. So, hamaa india kishwa ban drug resistance oa related kishwa ban initiative as aure ni kashini national program on AMR containment 2012 bot launch echi hai. So, AMR surveillance network, through this AMR surveillance network goe tu lah hai hai. Strengthened by establishing labs in state medical colleges. Tane hake national action plan on AMR as aure ni kashini focus kore one health approach and was launched in 2017 April. तेकासे तेने के Antibiotics Stauardship Program असे, ICMR-Initiatyaters Antibiotics Stauardship Program on Pilote Projects across India to control misuse and overuse of Antibiotics in Hospital, Wards and ICOs. So these all are important along with, globally आमिजरी साहों, तते आसे World Antimicrobial Avonese V किकाता था? Annually since 2015 ओर परा पता हो ईतु. It is a Global Campaign aims to raise awareness about anti-Microbial resistance worldwide and encourages best practices among the general public health workers and policymakers to start blocking and threat drug resistant infections. So, Drug Resistant Infection or Economist, देना तो रहे डाग ग्लोबिल अंति-मक्रोबिल रिस्तेंस जा ग्लास मिलिक्वा हॉय 2015 लांश को रिषिले डबली एच्छ वे तू पोर्ट अपनलके भालके पोई सब्सक्राइब ग्लास मिलिक्वा हॉय लाग ओरो गीन अग्लूगः गार अजय वेच्ग गाय कि रिष्ग ग्लास के और खुर्ट की यह a वीज ग्लास कि अभाउनी ग्लास मिलिक्वा ग्लास मिल्ड़िल लाग एच्छ अपनलके सब्सक्राइब ऑाल फयरॉ तो अम्य जुट शालो गांट जुट आप फिएस्टी खरो बॉत्मधा जुट साह सो जुट वानोर फेस्टीब एक हथा कुई स्टुण ने तोट्वेंस ुट सिलाबॉत्तम उपौ एक अच्टीबू एक चन्नाई एक ये क्या टना संदीव टना परेला को ये लेला आपको दो प्ली आई बढू है शिला बत्म अजिए और सबुड़ा बात्म इच अलेट टु दा वेधी विरु दा विजा आपको यह नही आजी आजी कारोने आए भग कर दो